यदि आप किसी को रिटायरमेंट प्लान बेचना चाहते हैं तो सबसे अच्छा तो यह रहेगा कि आप उस व्यक्ति को रिटायरमेंट के लिए अवेयर कर दो। और यदि आप उसे रिटायरमेंट के लिए बहुत ही अच्छे से अवेयर करते हैं और यदि उसके मन से आता है कि नहीं, रिटायरमेंट के लिए मुझे पैसा बचाना ही बचाना है, तो आपका जो रिटायरमेंट प्लान है यानी जो आपकी insurance policy है बहुत ही आसानी से बिक जाएगी। तो यदि आप किसी व्यक्ति को रिटायरमेंट के लिए अवेयर करना चाहते हैं तो आप बातों ही बातों में उस व्यक्ति से कह सकते हैं, भैया रिटायरमेंट के समय में बहुत सारे विकल्प होते हैं एक व्यक्ति के पास। तो देखा जाए तो कौन-कौन से विकल्प होते हैं, तो पहला विकल्प तो ये होता है कि एक व्यक्ति अपने रिटायरमेंट में यानी बुढ़ापे में भी काम करके, कड़ी मेहनत करके खूब पैसा कमा सकता है और अपने बुढ़ापे में अच्छे से जी सकता है। और भैया आपने आज भी अपने आसपास ऐसे बहुत सारे लोग देखे होंगे जिनकी उम्र 50-60 साल की होगी और उन्हें मजबूरी में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ काम करना पड़ता है। यदि आप चौक चौराहे पे चले जाओगे तो वहाँ पर आपको बहुत सारे मजदूर दिख जाएंगे जिनकी 50 से 60 साल की उम्र होगी, क्योंकि उनके पास पैसा नहीं है और उन्हें अपने खर्चों को मैनेज करने के लिए पैसों की आवश्यकता है, इसलिए उन्हें इस उम्र में भी काम करना पड़ता है। और देखा जाए तो उन्हें काम करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, लेकिन मजबूरी में करना ही पड़ता है, क्योंकि काम नहीं करेंगे तो पैसा कहाँ से आएगा। तो यदि देखा जाए तो रिटायरमेंट में यदि कोई व्यक्ति चाहे तो कड़ी मेहनत करके भी अपना गुजारा कर सकता है। और जो दूसरा विकल्प है वो ये है कि आप ट्रस्ट वगैरह यानी चैरिटी वगैरह पे भी अपना आगे का जो जीवन है, रिटायरमेंट यानी बुढ़ापा, उसे बहुत ही अच्छे से बिता सकते हैं। और भैया यदि आज भी देखा जाए तो ऐसे बहुत सारे ट्रस्ट व चैरिटी हैं जो बेसहारा लोगों के बहुत अच्छे से ध्यान रखते हैं, जो भी बूढ़े हो जाते हैं और जो कमा नहीं सकते या उनकी देख रेख करने वाला कोई भी व्यक्ति नहीं होता है, तो ऐसे लोगों की वो बहुत अच्छे से केयर करते हैं। उनको खाना पीना रहना यानी बहुत सारी सुविधाएं उनकी तरफ से दी जाती हैं। तो यदि कोई व्यक्ति चाहे अपने रिटायरमेंट में यानी बुढ़ापे में तो ट्रस्ट और चैरिटी की मदद से भी अपना आगे का जीवन बहुत अच्छे से बिता सकता है। और यदि बात करें अगले ऑप्शन की, तो इसके अलावा जो आपके पास विकल्प है वो ये है कि आप रिटायरमेंट यानी बुढ़ापे में जो ओल्ड एज होम वगैरह होते हैं यानी जो वृद्धाश्रम होते हैं, वहां पर भी जाकर आप अपना बुढ़ापा अच्छे से बिता सकते हैं। और ऐसी जगह पर खासकर बूढ़ों के लिए बहुत अच्छी व्यवस्थाएं की जाती हैं ताकि उन्हें किसी भी तरह की समस्या का सामना ना करना पड़े। तो यदि रिटायरमेंट में यानी बुढ़ापे में कोई व्यक्ति ओल्ड एज होम वगैरह में रहना चाहता है तो वहाँ पर भी अपना जीवन बहुत अच्छे से बिता सकता है। इसके अलावा यदि बात करें अगले ऑप्शन की, तो एक बहुत अच्छा ऑप्शन ये भी है कि आप अपने रिश्तेदारों के भरोसे भी अपना आगे का जीवन बिता सकते हैं। यानी यदि कोई व्यक्ति रिटायर हो जाता है यानी बूढ़ा हो जाता है तो वो अपने जो रिश्तेदार होते हैं उनसे मिलना जुलना करके, इधर उधर करके, कुछ दिन इसके वहाँ कुछ दिन उसके वहाँ, इस तरह से भी अपना आगे का जीवन बिता सकता है। तो रिटायरमेंट में यानी बुढ़ापे में अपने रिश्तेदारों की मदद से भी अपना आगे का जीवन बिताया जा सकता है। और यदि बात करें अगले ऑप्शन की, तो एक बहुत अच्छा ऑप्शन ये भी है कि आप अपने बच्चों पर डिपेंड हो सकते हैं। यानी यदि आपके बच्चे हैं, आपने उनका जीवन भर बहुत अच्छे से ध्यान रखा है और अब वो कमाने लगे हैं, तो अब आप चाहो तो उनके साथ अपना आगे का जीवन गुजार सकते हैं। आपको जब भी पैसों की आवश्यकता पड़े, जब भी आपको किसी भी चीज़ की आवश्यकता पड़े तो आप उनसे मांग सकते हो, आप उनके साथ रह सकते हो। तो देखा जाए तो आप अपने बच्चों पर डिपेंड होकर बहुत अच्छे से अपना आगे का जीवन यानी बुढ़ापा बहुत अच्छे से व्यतीत कर सकते हैं। लेकिन भैया ये जो ऑप्शन मैंने आपको बताया ये किसी भी व्यक्ति को पसंद नहीं आते हैं, लेकिन मजबूरी में जब व्यक्ति बचत नहीं करता, अपने रिटायरमेंट को ध्यान में रखकर पैसा नहीं बचाता है, तो उस व्यक्ति को मजबूरन इन्हीं में से किसी ऑप्शन को चुनना पड़ता है।
लेकिन भैया मैं आपको बताना चाहूँगा, आज आपकी उम्र 25 से 30 साल के बीच में आपके पास एक बहुत अच्छा बेनिफिट है। वो बेनिफिट ये है कि आप चाहो तो अपने रिटायरमेंट को यानी बुढ़ापे को आज ही सुरक्षित कर सकते हैं। तो भैया मैं आपको बताना चाहूँगा, रिटायरमेंट यानी बुढ़ापे में एक व्यक्ति के पास एक और ऑप्शन होता है आगे का जीवन बिताने के लिए, वो होता है पेंशन का। यानी जब आपकी उम्र पचास साठ साल की हो जाएगी, आप काम करो या ना करो, आपके बच्चे आपके पास हो या ना हो, आप कहीं पर भी हो, उस समय आपको हर महीने पेंशन मिलेगी और वो पेंशन उतनी होगी जितनी आज आप डिसाइड करोगे। यानी यदि आप कहते हो कि पचास साठ साल के बाद आपको बीस हज़ार तीस हज़ार महीने की पेंशन मिलना चाहिए, तो आप उतनी पेंशन ले सकते हो। और भैया देखा जाए तो ये जो ऑप्शन है बुढ़ापे में पेंशन का, ये बहुत ही शानदार ऑप्शन है और हर व्यक्ति इस ऑप्शन को पसंद करता है। और भैया मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि यदि आज आप ये ऑप्शन ले लेते हैं, इसे चुन लेते हैं, तो आपको भविष्य में जब आप रिटायर हो जाएंगे यानी बूढ़े हो जाएंगे तो उस समय किसी पर भी डिपेंड नहीं होना पड़ेगा। आपके जो भी आगे के खर्चे होंगे उसे आप बहुत ही आसानी से मैनेज कर सकेंगे। आपको कभी भी पैसों के लिए किसी के आगे हाथ फैलाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। यहाँ तक कि आपके जो बच्चे होंगे उन्हें भी आप अपने पास से थोड़ा बहुत पैसा दे सकेंगे। यानी यदि उन्हें कभी पैसों की आवश्यकता पड़ी तो वो आपसे मांगेंगे तो आप दे दोगे, ना कि कभी आपको उनसे मांगना पड़ेगा। इसके अलावा बुढ़ापे में जो भी आपके शौक मौज के खर्चे होंगे या मेडिकल वगैरह के खर्चे होंगे उन्हें भी आप बहुत ही आसानी से मैनेज कर सकोगे, क्योंकि आपके पास पेंशन के रूप में एक बहुत अच्छा अमाउंट होगा जिससे कि आपके सभी छोटे व बड़े खर्चे बहुत ही आसानी से मैनेज हो जाएंगे। तो भैया यदि आप अपने बुढ़ापे में एक शानदार जीवन जीना चाहते हैं, हमेशा सर उठा के जीना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि कभी भी आपको किसी के सामने हाथ फैलाने की आवश्यकता ना पड़े, तो भैया इसके लिए आपको आज ही इस ऑप्शन को लेना पड़ेगा ताकि भविष्य में आपको किसी भी तरह की आर्थिक समस्या का सामना ना करना पड़े। तो भैया क्या आप इस ऑप्शन को जानकर अपने रिटायरमेंट को यानी बुढ़ापे को सुरक्षित करना चाहेंगे? अब दोस्तों कौन व्यक्ति होगा जिससे आप इस तरह से बातें करोगे और वो अपने रिटायरमेंट को सुरक्षित करने के लिए आपको हाँ नहीं कहेगा, वो आपको यही कहेगा हाँ बताओ कैसा प्लान है, क्या करना होगा। उसके बाद आप उस व्यक्ति से मीटिंग के लिए अपॉइंटमेंट ले सकते हैं और जो भी समय डिसाइड होता है आप उस समय उस व्यक्ति के पास मीटिंग के लिए जाइए और मीटिंग में जा करके सबसे पहले तो आपको फैक्ट फाइंडिंग करना है कि उस व्यक्ति को रिटायरमेंट में कितने पैसों की आवश्यकता होगी, आज वो कितना कमाता है, उसका कितना खर्चा है और आगे की महंगाई को देखते हुए भविष्य में उसका जो भी खर्चा लगेगा, इन सब बातों का ध्यान रखते हुए आपको एक इंश्योरेंस प्लान उसे बताना है, यानी अपना रिटायरमेंट प्लान उसे बताना है। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि यदि आप सारी बातें उसे अच्छे से बता देंगे, उसके बाद यदि आप उसे इंश्योरेंस प्लान उसके रिटायरमेंट को सुरक्षित करने के लिए बताएंगे और यदि आपके द्वारा बताया गया रिटायरमेंट प्लान उस व्यक्ति को बहुत अच्छे से समझ में आ जाता है तो बहुत ही आसानी से आपका रिटायरमेंट प्लान बिक जाएगा, यानी जो आपकी इंश्योरेंस पॉलिसी है बहुत ही आसानी से बिक जाएगी।